हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope कि सब अच्छे होंगे। तो आज है 18 जुलाई और आज का मैंने अपना व्लॉग शुरू कर दिया है बहुत दिनों बाद। आज मैं यहाँ से व्लॉग बना रही हूँ। तो अभी मॉर्निंग सुबह के बज रहे हैं सात और पूजा मेरी हो गई है और बच्चे भी सो रखे हैं, इतने मैं अपना सारा काम कर लेती हूँ। तो काफ़ी दिनों बाद आज मैं आप यहाँ से व्लॉग बना रही हूँ आज आपके लिए। तो चलिए शुरू करते हैं, व्लॉग की शुरुआत कर लेते हैं।
और यहाँ पर दोनों बच्चे सो रखे हैं अभी और उनके पापा चले गए हैं ड्यूटी। तो बस बच्चे सो रखे हैं, इतने फटाफट से अपना काम निपटा लेती हूँ, क्योंकि फिर बच्चे उठ जाते हैं, फिर कुछ काम नहीं करने देते, फिर ऐसे ही रहता है काम वगैरह का भी, तो जल्दी जल्दी कर लो तो हो जाता है उनके उठने से पहले। तो वैसे भी आजकल छुट्टी है स्कूल की, तो अंशु सोया तो पीयू भी उसके साथ ही सोई रहती है, अभी थोड़ा देर तक सोएगी आराम से, नहीं तो फिर बच्चों का स्कूल रहता है फिर तो जल्दी उठाना ही पड़ता है। तो बस यहाँ पर ये देखिए कितने सारे कपड़े पड़े थे, इनको संभाल लेती हूँ। तो हाँ, तीन चार चार पाँच दिन हो गए हमें यहाँ पर आए हुए, पर ये कमरे में ऐसे ही कपड़े उस दिन से ऐसे ही पड़े थे, तो मैंने बैग वगैरह ला के यहीं पे कपड़े डाल दिए थे, पर इनको सही करने का टाइम नहीं मिल रहा था बिल्कुल भी, और मन भी नहीं हो रहा था कि कुछ काम करने, तो काम करने का बिल्कुल मन नहीं हो रहा था, तो बस ऐसे ही पड़े थे कपड़े। तो सोचा चलो आज इसको कर ही लेती हूँ, काम तो करना ही है, धीरे धीरे स्टार्ट करती हूँ वापस से अपना वही रूटीन। तो अब इन कपड़ों को तय बनाकर इनकी जगह पे लगा देती हूँ जहाँ जहाँ रखे हुए हैं मैंने। और जैसा का जैसा सामान जहाँ पड़ा था दो महीने पहले वैसे के वैसे ही पड़े थे कपड़े मेरे सारे, बस क्लीनिंग कर रहे थे वो झाड़ू पोछा वगैरह, पर बाकी कपड़े वगैरह जो जहाँ जैसा पड़ा था वैसे ही पड़ा मिला मुझे। तो बस अब उनको संभालना है, बाकी अच्छे से लगाना है, फिर अपना घर को दोबारा से एडजस्ट करना है। तो इनको लगा लेती हूँ उनकी जगह पे। तो चार तीन चार दिन से बिल्कुल भी मन नहीं हो रहा था कुछ करने का, तो ऐसे ही पड़ा था सारा घर। तो आज चलो अब थोड़ा सा धीरे धीरे मन हुआ है करने का, तो काम करती हूँ और अपना सही से करके लगाती हूँ इनको। और अभी मिलती हूँ आपसे थोड़ी देर में मैं। और कपड़े मैंने लगा लिए हैं, अब कर लेती हूँ इस बेड की क्लीनिंग। तो बेड पे आ, मैं इसके ऊपर से मैंने चादर हटा दी है और ये मैट्रेस प्रोटेक्टर है, तो इसको अच्छे से पहले झाड़ लेती हूँ और इसके ऊपर फिर बेडशीट लगाऊंगी मैं, क्योंकि धूल मिट्टी बैठ ही जाती है और एक दो महीने से इस कमरे में ज़्यादा कुछ आना जाना हुआ नहीं। और ये अंदर वाला रूम है तो इसमें बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी एकदम से बैठ जाती है। और इसको साफ़ कर ले कर लेती हूँ मैं अच्छे से झाड़ के, और फिर इसके बेड के ऊपर को भी सिरहाने को भी साफ़ कर लूँगी मैं गीले कपड़े से, क्योंकि इस पर भी धूल मिट्टी चिपक जाती है। और वैसे आजकल बरसात का मौसम है तो थोड़ी स्मेल सी आती है, तो अच्छे से झाड़ना साफ़ सफाई करना बहुत ज़रूरी है। तो बस इसलिए फटाफट से इसे झाड़ती हूँ और फिर इसके ऊपर बेडशीट लगाऊंगी मैं।
तो मैंने यहाँ पर एक गीला कपड़ा लिया और गीले कपड़े से मैं इसको अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ। वैसे तो ज़्यादा गंदा नहीं होता, पर फिर भी थोड़ी बहुत धूल मिट्टी तो बैठ ही जाती है इनके ऊपर। अगर रोज़ क्लीनिंग होते रहे तो फिर तो साफ़ सुथरा रहता है। पर एक दो महीने से यहाँ पर कोई क्लीनिंग नहीं हुई है तो उसको आज चल रही है, पूरी क्लीनिंग करती हूँ मैं तो इसको अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ। और इसके बाद फिर मैं यहाँ पर इस पर बेडशीट लगा लूँगी। तो अच्छे से मैंने इसको साफ़ कर लिया, अब मैं लगाती हूँ इसके ऊपर बेडशीट। और जब से मैंने मैट्रेस प्रोटेक्टर मंगाया है बेड के लिए तो काफ़ी अच्छा हो गया है, इस पर अच्छे से सेट रहता है और गंदा भी नहीं होता है, क्योंकि मेरा जो मैट्रेस है वो वाइट कलर में है तो एकदम गंदा होने का रहता है, फिर बच्चे कुछ गिरा भी देते हैं तो। और जब से ये प्रोटेक्टर मंगाया तो अच्छा है कि कुछ भी गिर जाए तो कोई वो दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एक तो सिंगल वाला गद्दा है, ऊपर से सुखाना बार बार बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, उसको तो उठाना भी मुश्किल है। तो इसीलिए बस इसमें प्रोटेक्टर लगाना बहुत ज़रूरी था। तो बस अब मैं इसमें बेडशीट लगा लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने चादर अच्छे से बिछा दी है और अभी जो फोल्डिंग है इस पर भी मैं अच्छे से गद्दा लगा लेती हूँ और चादर चेंज कर देती हूँ यहाँ की भी। तो इसके लिए मुझे एक गद्दा लेना था, पर अभी इस टाइम पे चल रहा है जैसे कि बाहर लॉकडाउन चल रहा है, बाहर आना जाना हो नहीं रहा ज़्यादा। तो फिर मैं सोचा चलो अभी तो काम चल रहा है, बाद में ही ले लेंगे, तो उसके लिए गद्दा लूँगी बाद में। तो फ़िलहाल मैंने एक ऐसा पतला वाला गद्दा बिछा रखा है इसके ऊपर। तो इसके ऊपर डबल गद्दे बिछा रखे थे मैंने दो। तो एक हमने आजकल हम छत पे बैठते हैं शाम के टाइम बच्चों को लेके तो अच्छा रहता है तो छत पे ही वहीं रख रखा है एक गद्दा तो वो वहीं पर रखा है। और कंबल भी मैंने यहीं पर एडजस्ट कर लिया एक। तो बाकी कंबल तो हमने सब अंदर रख दिए, बस एक ये वाला कंबल बाहर रखा है, क्योंकि कभी कभी ठंडा सा हो जाता है, बारिश वगैरह हो जाती है तो फिर बाहर ही रखा हुआ है एक कंबल, फिर निकालो बार बार तो इसलिए एक कंबल बाहर ही रखा हुआ है, बाकी सब तो अंदर रख दिया, बस ये कंबल यहीं बाहर रखा रहता है, क्योंकि बच्चे हैं, छोटे हैं और कभी बारिश ऐसे ठंडा मौसम हो जाता है तो ओढ़ने के लिए काम आता है। तो देखिए हो गया मेरा बेड, मैंने सेट कर लिया है। तो अब अच्छा सा लग रहा है क्लीनिंग करके, क्लीनिंग करने से पहले कितना गंदा सा लग रहा था, तो खुद को भी अजीब लग रहा था पर मन नहीं कर रहा था, तो अब क्लीनिंग करने के बाद अच्छा भी लग रहा है। तो अब आ गई हूँ मैं किचन में। किचन में रात में बर्तन वगैरह सब धो के रख दिए थे, अब इनको लगा लेती हूँ उनकी जगह पे। तो रात में बर्तन धो के ऐसे ही छोड़ देती हूँ सूखने के लिए, फिर सुबह इनको एडजस्ट करती हूँ इस रैक के अंदर।
तो इतने बच्चे उठेंगे, इतने मैं फटाफट से बर्तन लगाती हूँ। और एक तरफ़ मैंने पोहा बना लिया था पहले ही बच्चों के लिए, क्योंकि बच्चे उठेंगे फिर उठने के बाद वो सीधा नाश्ता मांगते हैं, उनको भूख लगती है। तो क्योंकि बच्चे रात में भूखे ही रहते हैं और सुबह उठ के फिर उनको सुबह सुबह कुछ खा लेते तो खा ही लेते हैं, इसलिए मैंने पहले ही पोहा बना के रख दिया था और बर्तन कर लिया मैंने सेट। अब मैं किचन को भी अच्छे से स्लीव में से कपड़ा मार लेती हूँ। तो रात में अगर बर्तन वगैरह सारे काम निपटा के रख दो तो फिर ज़्यादा परेशानी नहीं होती सुबह को, फिर बस ऐसे ही फटाफट से कपड़ा मारो और अपना नाश्ता बनाओ और जल्दी से काम निपट जाते हैं। तो बस ऐसे ही कर लेती हूँ मैं अपना किचन का काम। तो हो गई है मेरी यहाँ की क्लीनिंग भी पूरी ऊपर ऊपर से। तो अब बस मैं झाड़ू पोछा लगाऊँगी और मेरा क्लीनिंग हो गई आज की कंप्लीट। और अभी टाइम हो रहा है साढ़े आठ के आसपास का टाइम हो गया है इस टाइम पर। तो अब बच्चों को उठा लेती हूँ बस थोड़ा क्योंकि काम हो गया है मेरा पूरा, अब बच्चों को उठा लेती हूँ। तो ये देखिए किचन भी हो गया मेरा क्लीन और आज मौसम हो रहा है ठंडा सा, मौसम भी काफ़ी अच्छा हो रहा है आज। और तो चलिए अब बनाते हैं भिंडी की सब्ज़ी। तो आज मैं आपके लिए कुछ अलग तरह की भिंडी की सब्ज़ी बना, शेयर कर रही हूँ आपके साथ। तो यहाँ पर मैंने भिंडी को लंबे लंबे काटे और गोल वाली जो काटी हूँ मैं बच्चों के लिए अलग से बनाऊँगी। तो लंबी वाली जो है उसको मैं आज मसाले वाली भिंडी बना रही हूँ, ग्रेवी वाली। तो मैंने यहाँ दो मीडियम साइज़ के बड़े वाले प्याज लिए हैं, उसको मैंने मिक्सी ग्राइंडर में ग्राइंड कर लिया। और यहाँ पर एक छोटा सा पैन जैसा तड़का वाला होता है, इसमें थोड़ा सा बेसन डाल के भूनूँगी मैं।
तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच के करीब बेसन लिया है। थोड़ा सा ही बेसन चाहिए हमें इसके लिए ग्रेवी बनाने के लिए। और बहुत ही अच्छी लगेगी खाने में, टेस्ट ही बहुत अच्छा आएगा इसका। अगर आप रोज़ की तरह प्याज वाली भिंडी खा खा कर बोर हो चुके हैं तो एक बार ये ट्राई कीजिए। तो बस दो ही चम्मच बेसन लेना और हल्का सा ही भूनना है बिल्कुल, ताकि थोड़ी सी कच्ची स्मेल सी निकल जाए। बाकी बस ये देखिए मैंने बस हल्का सा ही इसको भून लिया है और यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई रख ली है और इसमें डाल लेती हूँ सरसों का तेल। और तेल गर्म होने के बाद मैं डालूँगी इसमें हींग ज़ीरा। तो इस तरह से भिंडी बनाने के बाद बहुत ही टेस्टी लगती है। तो सरसों का तेल डाल लिया है मैंने इसमें और डालती हूँ अब हींग जीरा। तो जैसे ही हींग जीरा हमारा भुन जाएगा उसके बाद डालूँगी उसमें प्याज। तो कभी कभी मैं इस तरह से ही बना लेती हूँ, कभी नॉर्मल प्याज वाली बना लेती हूँ, कभी ऐसे बना लेती हूँ। कभी टेस्ट चेंज करना हो एक ही चीज़ का तो फिर इस तरह से ही बना सकते हैं, बहुत अच्छी लगती है ऐसे भी। तो बस अब मैं इस प्याज अच्छे से भून लेती हूँ।
और बच्चों के लिए मैं अलग से बना रही हूँ गोल वाली, क्योंकि बच्चे मिर्ची वाली नहीं खाते तो उनके लिए बिना मिर्च के बना रही हूँ। और यहाँ पर मैंने थोड़े से लहसुन लिए चार पाँच और पानी में डाल के इनको अच्छे से मैश कर लिया है। और जैसे ये भुन जाएगा तो इसमें ये डाल दूँगी। अब इसको भी इसके साथ मिलाऊँगी अच्छे से। उसके बाद फिर इसमें मसाले डालूँगी मैं। तो मसाला हमारा भुन गया तो अब इसमें डालते हैं मसाले। तो इसमें डाल रही हूँ लाल मिर्च, गरम मसाला, नमक, हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर। और इसको डालने के बाद मैं इसको थोड़ा सा भूनूँगी पहले, उसके बाद मैं इसमें बेसन मिलाऊँगी। तो ये इस तरह से देखिए मिलाना अच्छे से। और उसके बाद डालूँगी इसमें मैं बेसन। जैसे मसाले हल्के से भुन जाएँगे, स्मेल सी आने, खुशबू सी आएगी इसकी थोड़ा मसाले की। तो अब इसमें डाल देती हूँ मैं ये जो बेसन भून के रखा हुआ था। और हल्का सा मिलाने के बाद मैं इसमें डालूँगी पानी। अब मसाला हमारा भुन गया और इसमें अब धीरे धीरे करके पानी डालेंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके इसे पानी डालेंगे और लगभग इसमें एक गिलास के करीब पानी लग जाएगा, क्योंकि बेसन जैसे जैसे पानी पिएगा तो इसमें पानी हो जाएगा, ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। तो एक गिलास के करीब इसमें पानी लग गया था और एक अच्छी सी ग्रेवी बन के तैयार होगी। देखिए कितनी अच्छी लग रही ग्रेवी देखने में। और जब ग्रेवी हल्की सी भुन जाएगी तब उसके बाद हम इसे भिंडी डालूँगी, डालेंगे और बस इसको ढक के छोड़ देंगे जब तक भिंडी गलेगी। तो देखिए ग्रेवी बिल्कुल बन के तैयार है। तो इस तरह से भर के भी बना सकते हैं भिंडी में, जैसे ग्रेवी बना लिया और उसके बाद भिंडी में चीरा लगा के भर लिया, ऐसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं काट के बनाई, बना रही हूँ। तो इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया और अब इसके अंदर डाल देती हूँ मैं भिंडी। भिंडी डालने के बाद मैं इसको ढक के छोड़ दूँगी। और जैसे भिंडी गल जाएगी तो हमारी भिंडी की सब्ज़ी बनके तैयार है। तो आज के व्लॉग में इतना ही, कल फिर मिलेंगे आपसे नई व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। और अगर अभी अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरी हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और मैं आपके लिए नई नई ऐसी वीडियोस लाती रहूँ। तो चलिए इंजॉय कीजिए भिंडी की सब्ज़ी बनाकर आप लोग भी।